हेलो दोस्तों मुश्कार आज की वीडियो में हम बात करेंगे उत्ताखन लोग शेवा आयोग द्वारा गोशित बन शेत्रा अधिकारी प्रिक्ष्या 2021 के रिजल्ड लेगी जैसा कि आप देख सकते हैं नव फरवरी 2020 को ये रिजल्ड लेकर गिजा गया विग्यप्ती है वन शेत्रा अधिकारी प्रिक्ष्या 2021 के दिरांक नव फरवरी 2020 को गोशित प्रिक्ष्या दुप्रारम्री प्रिक्ष्या का जो प्रेनाम है कि आधार पर मुख्य प्रिक्ष्या हे तू अब बंदिक रूप से सपल अभ्यर्थ्यों के सिरेणी और उपसिरेणी वार कोटॉप मार्क्सिस में निम्नुवत है यहाँ पर कोटॉप आई है आप दिख सकते हैं जो जनरल कटेगरी है अनारक्षित उनकी कटॉप गई है 89.25 और अनारक्षित इसमें जो उप मार्क्षित की गई है वो 77.25 गई है 77.75 और अनारक्षित में पूरु शेनिकों के लिए गई है यह है 36.75 अनारक्षित की बात हम करें जो शोतंतरता से नानी से आश्रित है उनकी गई है 81.75 शाथ में अनारक्षित की जो अनात वच्चे हैं उनके लिए गई है 21.25 अगर हम बात करें अनुश्यची जाद की अनुश्यची जाद में गई है 79.50 29.59 उनकी परकार से हम अनुश्यची जाद में महला वर्ग के लिए बात करें तो यह गई है 66.59 अनुश्यची जंजात की बात करें तो यहाँ पर 73.59 में गई है और जंजाती में महला वर्ग की बात करें तो 66.59 अनुश्यची जाद करें तो यह गई है 89.25 और आर्थिक रूप से जो कमजूर है यह गई है यह गई है कि शेवेंटी शेवन पॉइंट शेवन फाइव तो यह कुट आप गई है और इसका रिजल्ट डिक्लियर कर दिया गया है कि नौ फरवरी को यह घोशित किया गया था अब इसी के आधार पर मुंख्य प्रिक्षा है तो जिबन के टाकुमेंट फेरिफाय हो जाएंगे फिर से अलक्सी विग्ग्यवति निकलेगी और फिर से मुंख्य प्रिक्षा में समलीद विद्यार्थियों को फॉर्म भरता हो होगा मिलते नेस्ट वीडियो की साथ थैंक यू